एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है hindi sahitya में। आप नए हैं या फिर पुराने हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और वीडियो को पूरा देखा कीजिए। वीडियो कुछ छोटा होता है, कुछ बड़ा होता है, जैसा उचित रहता है वैसा होता है। Dwivedi युग चल रहा है, आज देखेंगे Dwivedi काल ब्रजभाषा काव्य काल क्रमानुसार। बाकी इससे पहले भी वीडियो है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, वीडियो में भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में देखेंगे तो वह एक जगह आपको मिल जाएगा। जैसा कि आपको पता है, नहीं पता है, पता भी होगा कुछ लोगों कुछ लोगों को नहीं भी पता होगा कि सरस्वती pandey गोविंद pandey का हम लोग book पढ़ रहे हैं, उन्हीं के नाम से प्लेलिस्ट भी है, pandey book sampurn adhyayan. और उनकी किताब का नाम क्या है, hindi भाषा एवं sahitya का वस्तुनिष्ठ इतिहास। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गवाए। टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। Let's begin. Dwivedi काल ब्रजभाषा काव्य काल क्रमानुसार। जगन्नाथ रत्नाकर का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार से है। जगन्नाथ रत्नाकर है इनका नाम, मतलब कि रत्नाकर तो उपाधि है, उपनाम है, मतलब उपाधि का उपनाम है। और जैसे सबका होता है ना, बंसल, Dwivedi, त्रिवेदी, चतुर्वेदी, पटेल, सिंह, तो उसी तरह से इनका भी उपनाम है। आ, उपनाम है, उपनाम मतलब टाइटल। कुछ लोगों का टाइटल होता है, कुछ लोगों का उपनाम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इनका उपनाम है। अट्ठारह सौ छाछठ में जन्मे थे, पिता पुरुषोत्तम दास थे, गुरु नवीन नवनीत लाल चतुर्वेदी हैं, ठीक है, नवनीत लाल चतुर्वेदी हैं। रत्नाकर उर्दू में जकी उपनाम से कविता करते थे, तो जगन्नाथ नाम है इनका, फिर उसके बाद उपनाम रत्नाकर है। और उर्दू में यह क्या करते थे, जकी, जैकी नहीं, जैकी शराब वाला नहीं, जकी, जकी उपनाम से कविता करते थे। रत्नाकर रत्न थे, जैकी, जकी नाम से उर्दू में लिखते थे। रत्नाकर की प्रमुख काव्य कृतियाँ इस प्रकार से हैं, देखिए। गंगा अवतरण 1927 का, उद्धव शतक उन्नीस सौ उनतीस का, हरिश्चंद्र है, हिंडोला अठारह सौ चौरानवे, कोई डाउट लग रहा है, हिंडोला नहीं सही होगा, जन्मे थे अठारह सौ छियासठ में, तो चौरानवे में हिंडोला लिखेंगे ही नहीं। हमें लगा कि सत्ताईस फिर उनतीस फिर अचानक चौरानवे कैसे आ गया, तो होता है कभी कभी कालक्रमानुसार, मतलब कि आपको कालक्रम से ही मिलेगा, लेकिन इक्का दुक्का जो है ऊपर नीचे हो जाता है। तो हिंडोला अठारह सौ चौरानवे, श्रृंगार लहरी है, कलकासी है, वीराष्टक है, ठीक है, वीराष्टक भी है। रत्नाकर ने अंग्रेजी विद्वान पोप के एशियन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में समालोचना दर्श शीर्षक से अनुवाद किया है, ठीक है। एशियन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में किस नाम से किया है, समालोचना आदर्श, या इसको अलग अलग करेंगे तो समालोचना आदर्श हो जाएगा। सत्यनारायण कविरत्न अगले हैं, सत्यनारायण कविरत्न, और इनका जन्म अठारह सौ अस्सी में हुआ था।
की समस्त रचनाओं का संकलन बनारसी दास चतुर्वेदी ने हृदय तरंग शीर्षक से किया है। किसने किया? बनारसी दास चतुर्वेदी ने। किस नाम से? हृदय तरंग से। किसका? सत्यनारायण कवि रत्न का। और इनका जन्म कब हुआ? 1880 में। और 1880 में ही तो प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद का भी जन्म है। अगले हैं कवि रत्न, मतलब अगला है आपका कवि रत्न की प्रसिद्ध रचनाएं हैं। कवि रत्न की जो सत्यनारायण कवि रत्न है, इनकी प्रसिद्ध रचना है भ्रमरदूत और प्रेमकली। कवि रत्न ने भवभूति के उत्तर रामचरित और मालती माधव तथा लॉर्ड मैकाले के अंग्रेजी खंडकाव्य होरेसस का ब्रजभाषा में अनुवाद किया। क्या? इन्होंने उत्तर रामचरित और मालती माधव जो भवभूति का है, उत्तर रामचरित और मालती माधव भवभूति का जो संस्कृत वाला है उसका, और लॉर्ड मैकाले का जो अंग्रेजी खंडकाव्य है होरेसस, इसका ब्रजभाषा में अनुवाद किया। किसने? सत्यनारायण कविरत्न ने। नाम उतना फेमस नहीं है, लेकिन देख रहे हैं काम कितने बड़े बड़े किए हैं। हालांकि मूल रचना तो दो ही यहाँ पे है, प्रसिद्ध मूल रचना है, लेकिन अनुवाद रूप से बड़े बड़े लोग बड़े बड़े लोगों की रचनाओं का अनुवाद किया है। तो तो तो, तो Dwivedi युगीन महत्वपूर्ण कवि और उनके महाकाव्य देखते हैं एक झलक में फटाफट। फटाफट का मतलब कि बहुत तेज़ी से मत देखिएगा, आराम से देखिए, सुचित्ते से स्कैन कीजिए। द्वारका प्रसाद मिश्र का है कृष्णायन, कृष्णायन उन्नीस सौ तिरालीस का। बलदेव प्रसाद मिश्र का है साकेत संत 1946 का। उदय शंकर भट्ट का तक्षशिला 1931 का है। प्रताप नारायण प्रताप नारायण पुरोहित का नल नरेश 1933 का है। इसके बाद गुरु भक्त सिंह, गुरु भक्त सिंह का है, और छिप जा रहा है क्या? गुरु भक्त, गुरु भक्त, गुरु भक्त, नहीं सही है, गुरु भक्त, एक मिनट, गुरु भक्त, गुरु भक्त सिंह का है नूरजहाँ 1935। नूरजहाँ किसकी पत्नी थी, वाइफ किसकी पत्नी थी, आपको कमेंट में बताना है। मतलब कि जो मुगल साम्राज्य था उसमें किसकी पत्नी थी, बाबर की, हुमायूं की, अकबर की, औरंगजेब की, जहाँ शाहजहाँ की, जहांगीर की, औरंगजेब की, किसकी थी? विक्रमादित्य है उन्नीस सौ सैंतालीस की, सिद्धार्थ उन्नीस सौ सैंतीस की, सर्वाणी, सर्वाणी उन्नीस सौ अड़तालीस की, वर्धमान उन्नीस सौ इक्यावन की। वर्धमान महावीर की उपाधि है ना, वर्धमान मतलब असली नाम महावीर उपाधि। तो यहाँ पे आपको इनकी रचनाएं एक ए हो, सॉरी सॉरी सॉरी, मतलब इसे कहते हैं दिनांध, दिन में भी अंधा हो जाना। गुरु भक्त सिंह, मतलब गलत आपको नहीं बताया जाएगा, भले ही थो, थोड़ा सा वाचन में कभी-कभी हो जाता है मिसप्रिंट, वाचन में भी मिसप्रिंट। गुरु भक्त सिंह की रचना है नूरजहाँ 1935 की और विक्रमादित्य उन्नीस सौ सैंतालीस की। दो रचना इनकी प्रमुख है, दोनों को याद रखिए। नूरजहाँ की पत्नी का, नूरजहाँ के पति का नाम बताइएगा कमेंट करके। अनूप शर्मा की रचना है सिद्धार्थ उन्नीस सौ सैंतीस का, सर्वाणी उन्नीस सौ अड़तालीस का, वर्धमान उन्नीस सौ इक्यावन का। ठीक है, गलती के लिए माफ़ी, गलती हो जाती है, किसी से भी हो सकती है।
श्याम नारायण pandey हल्दी घाटी है इनका, जौहर 1945 का है, हल्दी घाटी है और जौहर 1945 का है। मोहनलाल महतो का है आर्यावर्त उन्नीस का और हरदयालु सिंह का है दैत्यवंश 1940, रावण उन्नीस सौ बावन का। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं हरदयालु सिंह की दैत्यवंश 1940 और रावण उन्नीस सौ बावन का। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे देखा प्रमुख कवि काल क्रमानुसार Dwivedi युग के हरदयालु सिंह, मोहनलाल महतो, श्याम नारायण pandey, अनूप शर्मा, गुरुभक्त सिंह, प्रताप नारायण पुरोहित, उदय शंकर भट्ट, बलदेव प्रसाद मिश्र, द्वारका प्रसाद मिश्रा। ठीक है, तो ये लोग उतने फेमस नहीं रहे हैं, फिर भी इनकी रचनाओं को हमें एक बार देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वह उनके महाकाव्य यहाँ पे है, प्रमुख रचना है, छोटे-छोटे हैं, इनको एक झलक ज़रूर देख लेना चाहिए। बाकी कवि रत्न बनारसी दास चतुर्वेदी, सत्य जो सत्यनारायण कवि रत्न है उनका हमने देखा। उर्दू में जकी नाम से जगन्नाथ रत्नाकर लिखते हैं, रत्नाकर इनका उपनाम है। मुकुटधर pandey, लोचन प्रसाद pandey भाई भाई हैं, इन लोगों की हमने रचनाएं देखी। शुक्ल प्रसाद सनेही, गया प्रसाद शुक्ल सनेही की हमने रचनाएं देखी। कामता प्रसाद गुरु का देखा, राय देवी प्रसाद पूर्ण का देखा, नाथुराम शर्मा इत्यादि हमने देखा। मुकुटधर pandey, ठाकुर गोपाल शरण सिंह, राम नरेश त्रिपाठी, रूप नारायण pandey, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, कामता प्रसाद गुरु, सैयद अमीर अली मीर इतने फेमस नहीं है, लेकिन इनका भी याद रखिएगा। राय देवी प्रसाद पूर्ण, लाला भगवान दीन, बाल मुकुंद गुप्त को तो net के सिलेबस में इनकी कहानी लगी हुई है। शिव शंभू के चिट्ठे, नाथुराम शर्मा शंकर को हमने यहाँ पे देखा। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और जहाँ पे त्रुटियाँ आपको लगे तो मतलब कि सुझाव और शिकायत भी अपने कमेंट बॉक्स में लिखें। टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जहाँ चीज़ें गलत लगें उसको भी बता दिया करें, ठीक है। और अपनी तरफ से तो हंड्रेड परसेंट सही चीज़ें बताने की कोशिश होती है, भले ही कभी-कभी गलती से उसी समय वाचन में गलत है तो पकड़ में आ जाती है गलती तो बता दिया जाता है, वरना फिर बाद में आपके कमेंट के माध्यम से पता चलता रहता है। कैसा लगा कमेंट करके बताते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।